नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। तीस विमानों को एक बार फिर सोमवार देर रात बम से उड़ाने की धमकी मिली है। एक न्यूज एजेंसी के सूत्रों के मुताबिक इनमें इंडिगो-विस्तारा और एयर इंडिया की डोमेस्टिक और इंटरनेशनल फ्लाइट्स शामिल हैं। पिछले आठ दिन में अब तक 120 से ज्यादा विमानों को बम हमले की धमकी मिल चुकी है। इंडिगो के प्रवक्ता ने मंगलवार को कहा कि सोमवार को उसकी चार उड़ानों को सुरक्षा संबंधी अलर्ट मिले। इनमें मंगलुरु से मुंबई आ रही six E one six four flight, Ahmedabad से जेद्दा जा रही six E seven five flight, Hyderabad से जेद्दा जा रही six E six seven flight और लखनऊ से पुणे आ रही six E one one eight शामिल है। विस्तारा और एयर इंडिया के प्रवक्ताओं ने मंगलवार को पुष्टि की कि सोमवार को कुछ उड़ानों को सोशल मीडिया पर सुरक्षा संबंधी धमकी मिली थी। हमने संबंधित अधिकारियों को इसकी जानकारी दी और सभी प्रोटोकॉल का सख्ती से पालन किया। सिविल एविएशन मंत्री राममोहन नायडू ने सोमवार को कहा था कि धमकियां भले ही फर्जी हो, लेकिन हम इन्हें हल्के में नहीं ले सकते। हम इसके खिलाफ सख्त कानून लाएंगे। केंद्रीय उड्डयन मंत्री राममोहन नायडू ने सोमवार को कहा, ऐसी धमकी देने वालों के नाम नो फ्लाई लिस्ट में शामिल किए जा सकते हैं। सरकार विमानन सुरक्षा नियमों और नागरिक विमानन सुरक्षा के विरुद्ध गैरकानूनी कृत्यों का दमन अधिनियम उन्नीस सौ बयासी में संशोधन की योजना बना रही है। उन्होंने कहा, नागर विमानन सुरक्षा ब्यूरो इस मुद्दे पर लगातार गृह मंत्रालय से संपर्क में है। विमान में बम होने की सूचना मिलने पर फ्लाइट को अपने निर्धारित एयरपोर्ट के बजाय नजदीकी एयरपोर्ट पर उतारा जाता है। इससे ईंधन की खपत तो ज्यादा होती है। विमान की दोबारा जांच करने, यात्रियों को होटलों में ठहराने और उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाने के लिए भी व्यवस्था करनी पड़ती है। एक रिपोर्ट के अनुसार इन सब पर करीब तीन करोड़ रुपए तक खर्च होते हैं। इस हफ्ते Vistara, Air India, IndiGo, Akasa, SpiceJet, Star Air और अलायंस एयर की सत्तर से ज्यादा घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को धमकी मिल चुकी है। धमकियों की वजह से अब तक दो सौ करोड़ रुपए तक का नुकसान हो चुका है।
इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।